हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope so आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। गाइस, आज हम ऐसी रेसिपी बनाने जा रहे हैं जो कभी भी बच्चे खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन उसको हम इस तरीके से बनाएँगे कि बच्चों को पता ही नहीं लगेगा कि ये किस चीज़ की सब्ज़ी है। जैसे मेरे बच्चों को पता नहीं लगा, बच्चों को गैस ही नहीं हुआ कि ये कौन सी सब्ज़ी है, बिल्कुल खट्टी खट्टी बनी थी, तो बच्चे जजमेंट नहीं कर पाए कि ये क्या चीज़ है। तो गाइज़, इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिएंगे पाँच से सात लहसुन की कलियाँ, तीन से चार हरी मिर्च, एक प्याज और छः से सात टमाटर, ठीक है। और हमें चाहिएंगे मतलब एक पाव टिंडे, टिंडे की सब्ज़ी बना रहे हैं हम लोग, और ये ढाई सौ ग्राम टिंडे हैं, पूरे एग्जैक्ट ढाई सौ ग्राम, ठीक है। आप देख लेना, थोड़े मार्केट से कच्चे परचेज़ करना। और अब सबसे पहले हम प्याज को चॉप करेंगे। प्याज, लहसुन, हरी मिर्च एक साथ ही हम इसको चॉप कर लेंगे चॉपर में, जो हैंड चॉपर होता है ना, उसी में मैंने इसको ऐड कर लिया है। इसको अच्छे से चॉप कर लेंगे और इसको देखो इस तरीके से चॉप करना है हमें, ज़्यादा फाइन मतलब नहीं करना है। और अब इसी में ही हम टमाटर भी चॉप कर लेंगे। पहले हम जो हमारे प्याज हैं उनको हम निकाल लेंगे और उसी में हम टमाटर को चॉप करेंगे। और एक कढ़ाई को रख लेंगे गर्म होने के लिए, उसमें डालेंगे सरसों का तेल। हम इसमें रिफाइंड या घी नहीं यूज़ करेंगे, हम इसमें यूज़ करेंगे सिर्फ सरसों का तेल। और फिर उसमें हम सरसों के तेल को गर्म होने के बाद एक चम्मच जीरा डालेंगे। एक चम्मच जीरे के बाद हम डालेंगे प्याज, हरी मिर्च और लहसुन का जो हमारा पेस्ट था वो। अब हम इसमें जो हमारे टिंडे थे उनको कट कर लेंगे, ठीक है। मतलब एक टिंडे में से चार फाड़ हमें करनी है, मतलब चार पीसेस कट करने हैं एक टिंडे में से, ठीक है। और अब हम इसको फ्राई करने वाले हैं। वैसे तो देखो यूजुअली जो बनाते हैं हम लोग नॉर्मल बनाते हैं विदाउट फ्राई किए, बट इसको हम फ्राई करके बनाएंगे तो बच्चों को बिल्कुल भी टेस्ट का पता नहीं लगेगा कि ये टिंडे हैं या आलू की सब्जी है या कोई और चीज़ है, मतलब डिफरेंट चीज़ है, ठीक है। तो अब हम जो हमने प्याज मतलब सौटे करने के लिए रखे थे वो हमारे अच्छे से सौटे हो चुके हैं। अब हम उसमें टमाटर ऐड कर लेंगे, जो हमने टमाटर अपने चॉप किए थे। और इसको थोड़ा सा ना अच्छे से चॉप करना, मतलब बिल्कुल पीसना भी नहीं है और थोड़ा दरदरा सा रखना है प्याज टमाटर दोनों को। और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे बढ़िया से। अब हम इसमें मसाले अपने ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, और उसके बाद डालेंगे धनिया पाउडर एक चम्मच, थोड़ी सी हल्दी और एक चम्मच नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें, नमक कम ज़्यादा आप लोग जिस हिसाब से खाते हैं उस हिसाब से आप नमक ऐड करें इसके अंदर। और अब हम गाइस इसको अच्छे से हिला लेंगे। फिर हम डालेंगे इसके अंदर कम से कम आठ से दस चम्मच के आसपास पानी, मतलब एक करछी के आसपास हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। उसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स, और मिक्स करने के बाद इसको ढक्कन से ढक देंगे, अच्छे से इसको पकने देंगे। और अब हम एक कटोरी के अंदर दही लेंगे कम से कम चार चम्मच, और उसको हम अच्छे से बीट कर लेंगे। चार चम्मच दही को हम अच्छे से बीट कर लेंगे। और हमें ये सब्जी के अंदर डालनी है क्योंकि इसी से ही हमारा जो मेन जो फ्लेवर है वो इसी से आने वाला है। और गाइज इसको हम साइड में रख देंगे। अब हम एक कढ़ाई चढ़ा लेंगे, उसमें हम ऑयल डाल लेंगे खूब अच्छा सारा, और उसमें हम अपने टिंडे जो हैं वो फ्राई करने के लिए रख देंगे। और इनको आपको नॉर्मल फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है।
और अब एक तरफ़ देख लेते हैं हमारा तड़का पक चुका है या नहीं। अब तड़का हमारा ऑलमोस्ट पक चुका है और देखो आप देख सकते हो ऑयल हमारा सेपरेट होने लग गया है और तड़का बिल्कुल एकदम प्रिपेयर है बढ़िया तरीके से। लेकिन हम इसको पाँच मिनट के लिए और ढक देंगे कि मतलब इसको अच्छे से पकने देंगे। और अब हमारे टिंडे देख लेते हैं कि कितने हद तक फ्राई हो चुके हैं। इसको थोड़ा हिला हिला के देखेंगे, ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करने हैं, इसको नॉर्मल फ्राई रखना है क्योंकि हमें इसको मसाले के अंदर भी पकाना है। ठीक है, अब हमारे आधे फ्राई टिंडे हो चुके हैं, अब हम इनको साइड में निकाल लेंगे और एक प्लेट के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। ठीक है, अब हमारे टिंडे देख सकते हो आप, इस तरीके से हमें मतलब रखने हैं अपने टिंडे। और अब तड़के को चेक कर लेते हैं, तड़का हमारा ऑलमोस्ट रेडी है बढ़िया से। अब हम इसमें दही ऐड करेंगे। दही को लो फ्लेम पे ही करना ऐड, मतलब ज़्यादा तेज़ आपकी फ्लेम नहीं होनी चाहिए, नॉर्मल फ्लेम होनी चाहिए। अब इसको हिलाते हुए पकाएँगे करीबन तीन से चार मिनट के लिए। और उसमें अभी हम पानी ऐड नहीं कर रहे हैं, पहले हम इसको दही को पका लेंगे, फिर उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ठीक है, अब हमारी दही जो है ऑलमोस्ट पकने लग गई है क्योंकि इसमें बबल्स आने लग गए हैं और देख सकते हो आप कितना अच्छा उसमें कलर आने लग गया है। और अब अच्छे से इसको पका लेंगे। पकाने के बाद जो हमारा दही का बाउल है ना, उसी के अंदर हम पानी ऐड कर लेंगे थोड़ा सा, मतलब करीबन चार से पाँच चम्मच के आसपास उसके अंदर हम पानी डाल देंगे। पहले हम इसमें टिंडे अपने ऐड कर लेंगे जो हमने फ्राई किए हुए हैं। ठीक है, उसमें अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखो हमारा तड़का अच्छे से कोट हो गया है इसके अंदर। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे बढ़िया तरीके से कि मसाला आपस में मिल जाए। अब जो हमने एक बाउल के अंदर पानी डाला था, जो दही वाला बाउल था, उसी में ही हमने पानी डाला है, तो अब हम इसके अंदर उसको ऐड कर लेंगे। और करीबन मतलब आप ये लगा लो चार से पाँच चम्मच के आसपास पानी होगा, आधा ग्लास के आसपास पानी होगा। पानी हम इसलिए इसलिए ऐड कर रहे हैं, जो हमारे टिंडे थोड़े बहुत मतलब वैसे रह गए हों, टाइट रह गए हों, तो उसमें हम पानी डाल के इसको ढक देंगे थोड़ी सी देर के लिए। तो क्या होता, हमारे जो टिंडे हैं वो भी गल जाएँगे और मसाला भी आपस में मिक्स हो जाएगा। अब पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, अब हम इसको चेक कर लेते हैं। देखो आप देख सकते हो ऑयल बिल्कुल सेपरेट हो चुका है और हमारे टिंडे जो हैं वो बिल्कुल गल चुके हैं, मतलब अच्छा उसका टेक्सचर आ चुका है, फ्लेवर बहुत अच्छा आ चुका है। टिंडे भी हमारे गल गए हैं और सब्जी हमारी बिल्कुल तैयार है। हम इसी तरीके से बनाने वाले हैं टिंडे की सब्जी। अब हम करते हैं इसकी सर्विंग की तैयारी। और अब हमने एक कढ़ाई रख ली है नीचे सर्विंग के लिए और उसमें हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। और हम इसको टिंडे के मतलब टिंडे की सब्जी को रोटी के साथ, पराठे के साथ, बटर नान के साथ, बटर रोटी के साथ, आप जिस मर्जी के साथ जाके सर्व करें। और बच्चे इसको बहुत ज़्यादा पसंद करने वाले हैं, बच्चों को पता ही नहीं लगेगा कि टिंडे की सब्जी है या किसी और चीज़ की, अगर आप इसको इस तरीके से बनाएंगे तो। वैसे हर किसी का अपना अपना तरीका होता है, बट एक बार इसको ऐसे ट्राई ज़रूर करें। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में नई रेसिपी के साथ। Thank you so much, bye bye.